हेलो दोस्तों नमस्कार इश्काक मार्केट शेयर यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं ताप थ्री ऐसे पेने स्टाक की और इसमाल कैपी स्टाक की जो कि भाविश में इतने बड़े हो जाएंगे इनको पकड़ना बहुत मुश्किल हो जाए हैं तो दोस्तों आज हम ऐसे ही पेने स्टाक के बारे में डिटेल से चर्चा करने वाले हैं और इसमें से टाप थ्री जो पेने स्टाक और इसमाल कैपी स्टाक हैं उसके बारे में हम देखने वाले हैं तो चलिए दोस्तों बिना किछी देरीक हम वीडियो शुरू करते हैं अगर हम बात करें पहले इसमें से पहले इस टाकी तो वह है माधो इंफरा प्रोजेक्ट लिटेट जो कि फार्मली बात करें तो यह कंपनी काम करती है वह काम करती है इंफरा स्ट्रेक्चर डेवलप्मेंट में लेकिन जीस तरीके से इस सोल्डर पाउवर समंदी जनरेशन प इसका बहुत है क्योंकि इसको अभी ओंग से लगबग 117 करोन और MP से लगबग 44 करोन के टोटल प्रोजेक्ट मिले हैं उस हिसाब से देखें तो यह कंपनी बरतमान में गजब का प्रोग्रेस दिखाते हुए आगे बढ़ रही है और इसके अगर यहां पर बात करें तो यह करती है और चुकि अब जानते हैं कि यह जो गवर्मेंट है यानि जो इंडियन गवर्मेंट 2030 तक लगब 50% से ज्यादा यह जो री निवेबल एनरजी है उस पे जो है उससे बिजली उत्पादन की छंता का एक प्रोग्राम रख्य हुए है एक टार्गेट रख्य हुए है उसको इचीव करने में यह कंपनी बहुत बड़ा युगदान कर सकती है क्योंकि यह एक फ्यूचरिस्टिक जो है सेक्टर में काम कर रही है जो है सोलर और हाइड़ो पर्जेक्टे समंदिक सेक्टर तो अब अगर इसके फंडमेंटल के बात करें तो यहां इसका जो मार्के है और डेप्ट इस पर हलाकि एक सो ब्यासी क्रोन के आश पास है अगर करेंट प्राइस की बात करें तो यह च समंदित पेनी स्थाख है और बुक बैलू की बात करें तो इसका च्छे है च्छे रुपया है रिटन अनम इक्वेटी बाइस परसेंट है जो की बहुत ही अच् और यह return on capital implied भी 19% है, पेग ratio 0.12 के आसपास है, जो की ठीक ठाग दिखाई दे रहा है, और सबसे अच्छी चीज इसमें आपको बताऊं, तो यह है promoter holding pattern, जो आपको दिखाई दे रहा होगा, खिलगबग 70% के आसपास है, और किसी भी penny share से संबंदित कोई भी stock में, 70% के आसप आसपास जो है promoter holding होना, अपने आप में, उनके इस company पे भरोस्य को दर साता है, इसके अलावा, अगर हम बाट करें, इसके current price की, तो current price की तो यह 6 रुपे पे trade कर रहा है, और यह अपने 52 week high 7 रुपे के आसपास से trade कर रहा है, और 52 week low इसका 3 रुपे 55 है, dividend yield यह अभी नहीं company है, face value इसका 1 रुपे है, और industry पी यह इसका 30 के आसपास है, और यह जो privilege है, इसका कोई privilege नहीं है, 89 परसे नहीं, 70 परसे जो promoter holding pattern है, उससे समंदे, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, कि यह जो share है, इसमें, इसका fundamental, जीशी साब से पे इनी share है, इसका fundamental, बहुत एक तरीके से manageable दिखाई दे रहा है, यहीं पे हम अगर इसके sales growth की बात करें, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, कि एक साल में इसका sales growth रहा है, लग बगता है 40% के आसपास रहा है, तीन साल में 8% और 5 साल में इसका 2.91% के आसपास इसका sales growth रहा है, और यहाँ पे आप देखिए, इसक profit growth दिखाई दे रहा है, वो 161% के आसपास दिखाई दे रहा है, और यहाँ अगर हम इसके return on equity percentage growth की बात करें, तो यहाँ पे आप देखिए, एक साल में 9% के आसपास रहा है, तीन साल में हलाकि 0 है, लेकिन 5 साल के अगर बात करें, तो 2.57% के आसपास रहा है, और यहाँ प यहाँ पे आप देखिए, तो यहाँ पे आप देखिए, return on capital implied और return on capital जो equity है, वो दोनों अभी फिरहाल तो ठीक ठाक दिखाई दे रहे हैं, अगर इसके promoter holding pattern के बात करें, तो यहाँ इसके promoter के पास 79% है, और थात इसमें promoter जो है, इस share पे या इस company पे अपना विश्वास बखु भी कायम हुए, रखे हुए है, वहीं अगर public की बात करें, तो 31% के आजपास promoter holding है, जो की बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा है, हाला कि इसमें एक concerning जो point यह है, को इस पे 182 क्रोन का debt है, तो इस हिसाब से थोड़ा सा इस पे concern है, लेकिन चुकि आप जानते हैं, और अतह यह पेने स्टाके थ्रू ही काम करता है, और यहां पे FIIs की कोई entry नहीं है, DIs की कोई entry नहीं है, और other जो भी percentage है, उनकी भी कोई entry नहीं है, अब हम बात करें, अगर दुसरे share की, तो दुसरा share है, विकास Life Care Limited, जिसका हम पहले से चुकि इसके दिखते आ रहे हैं, ल अच्छे अच्छे project प्राप्त कर रही है, उस हिसाब से यह company बहुत ही global दिखाई दे रही है, इस company के अगर हम segment की बात करें, business segment की, तो यहां पे आप देखिए, यह जो company environment protection में काम करती है, health and crop care में भी काम कर रही है, और infra product में यह अभी हाली में entry ली है, और healthcare product में जो है, औ यह leading provider है, high-end specialty, जो chemical है, customer across the world, अर्थात पूरे 200 में यह अपना विष्थार करते जा रही है, और साथी साथ यह leading, जो world leading technology, chemical science, created, value-added, refer alternative product and application across the street, अर्थात यह जो chemical sector से समद्धी यह काम तो करती है, साथी साथ अभी हम आपको उपर बताएं, कि इन्हों ने entry ले लिया है, जो crop से समद्धी chemical बनाने में भी इसने entry ले लिया है, और इसके अलबा यह जो FMCG जो sector है, इसमें भी अपना product launch करने जा रही है, तो दोस्तों आप यहां पर देख रहे हैं, यह जो 1995 में incorporate होई थी, और trader manufacturing polymer, rubber, compounds and additive, जो plastic products हैं, उसमें यह काम करती है, और साथी साथ यह synthetic जो natural rubber है, infra में और agro product में भी यह काम करना शुरू कर दी है, और साथी साथ इसने जो FMCG जो sector है, उसमें भी entry ले ली है, इसी के बारे में अभी हम आप से इससे पहले जब slide में बात कर रहे हैं, तो दिखा रहे थे, कि FMCG sector में भी इसने entry ले ली है, अब हम अगर इसके fundamental की बात क इसका मार्केट कैप है, वो 776 करोन के आसपास है, अर्थात यह एक नैनो कप कंपनी के रूप में अस्थापित है, हाला कि इसका return on capital implied है, वो minus 6% के आसपास है, debt इस पे नामातर का है, लगबग 30 करोन के आसपास, और profit after tax, इसका minus में फिलहाल रहा है इस साल, और current price की बात कर प्रेट कर रही है, और इसका book value जो है, high रुपे के आसपास है, return on equity जो है, इसका minus में है, pay ratio तो फिलहाल नहीं दिखाई दे रहा है, और promoter holding pattern की बात करें, तो 11% है, हाला कि यह जो promoter holding pattern है, यह जल्द से जल्द आपको increase होता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि promoter ने अच्छी खासी इसमें खरिदारी की है, तो 52 एक हाई की बात करें, तो 5 रुपया 45 पैसे के आसपास है, और इसी के पास यह trade कर रही है, और 52 वी के लोग जो है, 2 रुपया 26 रुपया से, dividend यह नहीं देती है, face value एक रुपया है, अर्थाथ इस प्लिज की संभावना इसमें नहीं है, इंडस्ट्री पी 39 के आसपास है, और प्लिज 0.07 अर्थाथ नगड़ प्लिज दिखाई दे रहा है, तो अगर इसके sales growth की बात करें, तो यहां पर आप देख रहे हैं, कि एक साल में इसने लगए 300% के आसपास का sales growth किया है, वहीं 3 साल में की बात करें, तो 11% के हिसाब से इ हुआ है, तो आप देख रहे हैं, कि इसके sales growth में अच्छी खासी ब्रिदी दिखाई दे रही है, वहीं अगर इसके profit growth की बात करें, तो एक साल में जहां इसका profit growth जो है, लगबग 900% के आसपास रहा है, वहीं 3 साल में इसका profit growth है, वह 137% के आसपास रहा है, वहीं अगर हम 5 स है, इसमें 897% profit growth दिखाई दे रहा है, हम इसके return on equity percent के recent data की बात करें, और return on capital implied recent data की बात करें, तो यहां पर आप देखिए, इसका return on equity अभी हम देख रहे थे, कि minus में थालग बग 6% के आसपास, वह बढ़के 21% के आसपास हो गया है, और यह एक साल की, पिछले एक साल की ब करें, तो इसमें भी अच्छी खासी प्रतिति दिखाई दे रही है, और यह जो 3% के आसपास था, वह बढ़के लगबग 25-26% के आसपास हो गया एक साल में, और तीन साल में इसका average return on capital implied रहा है, वह लगब 12% के आसपास रहा है, और 5 साल में लगबग 8% के आसपास रहा है, तो कुल मिलाज़र कर रहे हैं, यहाँ पर देख रहा हैं, कि इसके sales growth, profit growth, return on equity percent है, return on capital implied में अच्छी खासी growth दिखाई दे रही है, अब मैं इसके promoter holding pattern की बात करें, तो यहाँ पर आप देखिए, public के पास इसमें लगबग 88-89% promoter holding, मतलब holding बनी होई है, और promoter के पास परसेंट से उपर होता हुआ, आपको दिखाई देगा, वहीं FIIs की भी नगड़ entry है, DIAI के interest में नहीं है, और एक चीज और आपको बता दू, कि यहाँ पे आप देखिए, जो promoter holding जो था, वो मार्स 2013 में 11.36 था, तो एक तरीके से इसमें जून में इसमें हलकी फुलकी बि उसमें से लगबग 13% गृवी रखी होई थी, पिलीज के रूप में रखा हुआ था, जिसको छुडा लिया गया है, अब नगड़ पिलीज हो गया है इसके पास, और इस कंपनी में जिस तरीके से development हो रहा है, अच्छे खासे इसको अच्छा खासा project मिला है, और कंपनी इसक आप से यह company आने वाले समय में आपको अच्छा खासा return लिकाल के दे सकती है, अब हम अगर इसमें से जो best three top stocks थे, उसके में अगर हम अंतिम stocks की बात करें, जो penny stock है यह भी, उसका अब नाम है, विकास सिकोटेक, limited share, और यह जो काम करती है, इस प्लास्टिक कंपाउंड में, और आपको एक चीज और बता दें, कि यह विकास जो life care limited share है, उसकी यह subsidiary company के रुप में काम करती है, इस company का जो product है, वो लगवग 20 countries में जाता है, अर्थात यह national के साथ साथ, international भी जो है, अपने product की supply करती है, तो इस हिसाब से आप देखिए, इस हिसाब से penny stock है, उस हिसाब से इसमें अच्छा खासा progress दिखाई दे रहा है, और जाते जाते एक चीज और बताऊँ आपको इसमें, कि यह जो company है, इससे बखुत बड़े-बड़े client अभी जूड़े हैं, जैसे उलेक्टरा ग्रीन हो गया, उलेक्टरा ग्रीन के साथ साथ पॉलिकाइब इंडिया लिम कर रही है, और ऐसे chemical का निर्माड कर रही है, जो कि जिसका भावी से भी बहुत उजवल दिखाई देता है, जैसे बैटरी में यूज होने वाले chemical का निर्माड कर रही है, जिससे बैटरी बनाया जाता है, और आप जान रहे हैं कि इस समय भारत सरकार यानि पूरे 200 में भी यह जो इलेक्ट्रिक गाडियों की अच्छी खासी डिमांड बढ़ रही है, तो इस हिसाब से इसका भी डिमांड आगे आप बढ़ता हुआ, देख सकते हैं, अब हम आपको इस कंपनी के बारे में बताएं, तो यहां पर आप देखिए, 1984 में यह जो इस्टेबलिस होई थी और यह मुख्य रूप से केमिकल के सेक्टर में काम कर रही है, और यह जो केमिकल के सेक्टर है, वो additive and especially polymer compound के रूप में काम कर रही है, अगर इसका market cap की बात करें, तो इसका market cap है, वो 365 करोड के आसपास है, वहीं स्टाक पी इसका 38 है, और return on capital जो implied है, वो 6-7% के आसपास है, debt इस पे लगए 60 करोड का दिखाई दे रहा है, जो कि अभी घट के ही updated data नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि यह जो घट के 50 करोड के आसपास हो गया है, और यह जो company जो है, अपने आपको 2024 financial year तक last जाते जाते है, यानि मार्स 2024 तक अपने आपको zero debt करने के लिए अग्रसर ह आसपास है, वहीं अगर pay ratio की बात करें, तो minus में promoter holding इसका लगबग 8.5% के आसपास दिखाई दे रहा है, और promoter holding के बार में आपको बता दूं कि यह जो 8% के आसपास दिखाई दे रहा है, वो जल से जल 15% होने माला है, अगले quarter भी जब आप देखेंगे तो इसका 15% हो गय है, इंडस्ट्री पी लगबग 38 के आसपास है, पुलिस भी यह कोई भी शेयर नहीं रखी है, अब हम अगर इसके sales growth के latest update की बात करें, तो यहां पे आप देख रहे हैं कि इसका sales growth में ब्रदी होई है, एक साल में 150% की ब्रदी दिखाई दे रही है, जो की 116 से बढ़के 250 हो साल में, यह 43% के आसपास माइनस में दिखाई दे रहा है, वहीं हम return on equity की बात करें, तो return on equity भी इसमें ठीक ठाक दिखाई दे रही है, और यहां पे आप देखिए, इसका return on equity पहले माइनस में था, वह अपलस में आ गया है, वही return on capital implied की बात करें, तो वह भी अब जो है, ए return on capital implied, return on equity है, दोनों बढ़ेंगे, क्योंकि जैसे sales growth बढ़ेगा, need profit बढ़ेगा, तो यह सब बढ़ना आपने आप शुरू हो जाएंगे, अब हम अगर promoter holding pattern की बात करें, तो इसका promoter holding pattern अभी दिखाई दे रहा है, यहां पे आप देखिए, कि FII की entry है, यह 15% के आसपास है और यह जो entry ले गई है, आचानक ले गई है, तो इसमें FII भरबर के अभी माल उठाए है, promoter holding लवर 8% के आसपास है, यह भी जल्दी आपको 15% के आसपास है, वही अगर इसमें public की बात करें, तो लगबग 77% के आसपास है, और यह आपको जल से जल कम होता हुआ दिखाई वही जो है, तो इसमें आप देख रहे हैं, कि एक तरीक से decent इसका fundamental है दिखाई दे रहा है, जिस तरीक से ये तीनों के तीनों panic stack है, उस हिसाब से, ये decent रूप में ये दिखाई दे रहा है, तो अन्त में जाते-जाते, बस आप इस तीनो पेनी इस्टाक जो है इसके बारे में अगर हम बात करें तो इसमें एक सीज़ आप ध्यान रखिएगा कि यह तीनों जो है पेनी इस्टाक हैं और इसमें से कोई भी जब पेनी इस्टाक होता है तो इसमें उतना ही पैसा लगाया जाता है जिसमें जो है आपका अगर डूप भ करने से पहले आप इस पे एक अच्छा खासा इनलाइसिस करने के बाद ही fundamental देखने के बाद ही कोई इन्वेस्मेंट करिएगा और इसमें उतना ही इन्वेस्मेंट करिएगा जितना आप कबार अपने घर का कबार बेचने के बाद आपको पैसा पराप्त होता है जैसे आपने अगर 500 का कबार बेचा तो उतने का ही आप इन्वेस्मेंट करिए ताकि आपका अगर यह चला भी जाए तो उतना आपको अफसोच नहों और अगर यह चल जाता है तो इसमें SIP के रूप में आप अच्छा खासा इन्वेस्मेंट कर सकते हैं यह जैसे यह यह ग्रोथ करता और शेयर मार्केट चुकियान इस चीजताओं का एक बजार कहा जाता है क्योंकि जो शेयर कभी 2700 रुपे के आसपास हुआ करता था जिसका नाम रिलाइंस केपिटल है वह 11 रुपे के आसपास आ गया है और इसको देखते हुए आप यही कर रहे हैं कि जैसे जैसे इसमें आप जो है इसका ग्रोथ बढ़ता जाए इसका फंडामेंटल मजबूत होता जाए आप इसमें जो है पैसा आपशा कर सकते हैं लेकिन फिलहाल तो इसे सब्सक्राइब करने से कम उतनाही i अपडेट्स है आपको ऐसे ही समय समय पर मिलती रहें जाहें दोस्तों